असलाम अलेकुम हाई एवरेवन वेलकम बैक टो मैं चानल कोकिन करनाटा कांस्टाइल आज की रिसीपी पूरण चलिए इसो फटाफट से बना लेंगे तोड़ा लंबी रिसीपी है स्किप्ट मत करिये पूरा इन तक वीडियो दिखें मैं ये कप आफ तोरदा लिया है वही कप पफ एनिकी वो ये का हो ओर हाधा मौनन डाफ कप पफ मैं चना डाल लियुईूर ऑप दोंबी मिक्स करेंगे तो टेस्ट अलादा रहेगा आप चाहे तो ये भी उस कर सकते हैं उसके बाद मैं सूका नारे लेनी की सूका खोपरा लिया है आप चाय तो ज्यादा कम कर सकते हैं पांच से इलाची लिया है उसके बाद आधी टीस्पुन में सौम का दाना लिया है मैं आदा केजी का दाल लिया है दोनों मिला के आप उसी मेजर्मेंट पे आदा की जोगरी लेना है मैंने की गूर लेना है वही आदा केजी का टेस्ट बरब रहता है चलिए जो मैं पस्ट चना दाल को फ्रेजर कुकर में मैं अच्छे से दो विजल तक मैं कुक कर लूँगी क्यूंकि कुक करते वह वक्त भी खयाल रखना पड़ता है यह कुक होती एक नहीं ह पालो करें देख लिजए मैं दो सीटी तक में चना दाल को कुक कर लिया है यह मीडियम टेंपरेश्ट रिनी की कुक हो गई है मीडियम से उतनी घट भी नहीं है चलिए इसके बाद जो तोर दाल को मैं अच्छे से दो पानी से वाश करने के बाद आप इसमें आड कर लूँ घुकी थोड़ा आप अगल तो जाती है लेकिन थोड़ा जैंवें में दाल को मिक्स कर लें तो पानी दाल के अब आप सालन बनाने का प्लान रहा है तो आप ज़्यादा पानी डाल थे सीटी आने तक आई करने के टाईमें हमें आफ करेंगे चलिह मैं सूम को जो तोड़ा रोश कर लिया था सौंप भाद यी व्लाचि को थोड़ा हमें से इसी तरह से क्रश्ट कर लेंगे अच्छ लिए इसे पीछने के बाद जो सऊंप भू और इलाचि को इसका पौडर हमें बना लिया है मैं थोड़ा सौंप को दो मिनिट के लिए रोज कर लिया था उसके बाद जो हमारी दाल बिलकुल गल चुकी है दाल पुरा बिलकुल गल चुकी है हमें दाल को में इंपर्टेंट डाल को हमें अच्छे तरह से गला लेना है उसके बाद हमें दूसरा स्टेप करेंगे चलिए इस वाटर को हमें नि पूरा कुछ भी पान में ड्राइब दाल लेना है चलिए हमें दाल को फूरा फर्फेट गला लिया है आपको मैं बार बार बूल रही हूं दाल पूरी अच्छी तरह से गला है आप वह इसी तरह से आप जागरी को दालेंगे तो बहुत प्रॉब्लम होगा चलिए इसको पूर शुका लिय 낮 भाएन को वह ईसको और लुट खेशक से भाएन राफ को ईसके बाद में इसके कट लिया था को भी से मिक्स कर लेंगे। का उयरा है चलिकली कहें श्कुरा मिक्स कर लोगी आप च्लिए हमें है इसे तरह से हमें पूरा लेवल से मिला लेंगे बहुत इंपॉर्टन्ट है थोड़ा लंबी रेसिपी है लेकिन टेश में बहुत होती यह में रेसिपी आप तीन चार दिन तक फ्रिज में रखे आप बिल्कुल कब आपको कप चाहे मन चाहे बना सकते हैं चलिए यह तो बिल् देंगे इस तरह से हमें थोड़ा थोड़ा जागरी को मिला लेके पूरा लेवल कर लेंगे आप दाल अच्छे से गल गई तो तो आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं आप बिल्कुल फ्रफट आपका पूरन बनेंगा यह निकी मिक्चर बनेंगा उबिट के लिए मैं स्टोप पर रख दिया है इसको पर रखने के बाद थोड़ा यह जागरी गलने के बाद थोड़ा पानी जैसा होगा चलिए देख लीजिए मर दाल इस तरह से में गला लिया है आपको प्रस करने के बाद कोई खांट नहीं दिखना है उसमें इसे अच्छे से निकी ड्रै होने तक इ मुष्ट लेजिए निकि इसको अढ़क देंगे हमें एक कौन साथ भी प्लेट है पुद्के फुली से आप करना है क्योंकि यह थोड़ा उपर उड़ने का चौंसस रहता है बबल से चलिए यह तो थोड़ा हमें पांच मीट तक इसी तरह से पका लेंगे ड्रै होना है इसे कोई डरने की बातने ही आप मिक्चर पतला होगा तो आप थंडे के छोड़ा देंगे तो आप आओं घट हो जाएगा इसे हमें इसी तरह से पका लेंगे ड्रै होने तक इसे मुझ यह थाजिय के हमेचर रड़ी होगा है मैं फ्लें को बं कर दूएंगी एक बड़े-वाला त मैं ट्राइख कर लिया है रहाई كर बा省 करने के बाद मैं मिक्चर में डाल रहे हूं थोड़ा हम काखी डाले देखे दोस्तों हमारे मिक्चर बिल्कुलन रड़ी होगा है ततरह सी सारह में पूरान बनालेंगे चलिए हमारा पूरान बिल्कुल रड़ी हो गया है आप चाहे तो 5-6 दिन तक अभी फ्रिज में रखे आपको कर सकते हैं मैं आपको अगली रसिपी इसके पूरान पूरी की रसिपी लुंडी पूरी की रसिपी आपको मैं डालूंगी यह मिक्चर तो बिल्कुल फर्फर बना यह थोड़े लंबी रसिपी है थोड़ा डरी है लेकिन आप दाल गला लेंगे तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा लाइक और शेयर सब्सक्राइब करें अस्सलाम लेकुम